नमस्कार साथियों, आज हम Conveyor Belt की सेफ्टी के बारे में बताने वाले हैं कि वहाँ क्या-क्या सेफ्टी इक्विपमेंट रहते हैं और, और हमको वहाँ पर काम करते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखना चाहिए। तो सबसे पहले जो मटेरियल हैंडलिंग होता है वो दो टाइप से होता है। एक तो होता है मैनुअल, जो man power, man women hand से या ट्रॉली से करते हैं। दूसरा होता है मैकेनिकली, जिसमें कन्वेयर, हाइड्रा या क्रेन होती है। तो यहाँ पर हम कन्वेयर के बारे में बात करने वाले हैं। तो what is Conveyor Belt, सब जानते हैं कि एक मटेरियल को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करने के लिए एक मीडियम है Conveyor Belt. Conveyor Belt में जो इक्विपमेंट होते हैं दो टाइप्स होते हैं। एक तो होता है सेफ्टी गार्ड। सेफ्टी गार्ड के बारे में हम बताएंगे यहाँ पे। ये है कपलिंग गार्ड, जो मोटर और गियरबॉक्स के बीच में कपलिंग होती है वो प्रॉपर गार्ड होना चाहिए ताकि किसी का हाथ या कोई दूसरी चीज़ उसमें फंसे ना और कोई दुर्घटना ना हो पाए। दूसरा होता है हेड पुली गार्ड। ये भी जो कन्वेयर बेल्ट की जो हेड पुली होती है उसको प्रोटेक्ट करता है, वो किसी चीज़ को वहाँ जाने से रोकता है और दुर्घटना से बचाता है। यह है टेल पुल्ली गार्ड। इसी प्रकार बेल्ट का जो टेल पुल्ली होता है वहाँ पे भी गार्ड होना चाहिए ताकि वहाँ कोई दुर्घटना ना हो सके। और इसका जो टेकअप पुल्ली होती है इसके नीचे भी एक ऐसा बैरिकेड बना होता है, वह है returning roller guard. Returning roller guard के नीचे भी एक गार्ड लगा, रोलर के नीचे भी एक गार्ड लगा होता है, तो इस टाइप से होता है। जो इसको यदि बाय the way ये गिरता है तो इसमें हैंग हो जाएगा। नेक्स्ट है साइड गार्ड। दोनों कन्वेयर के वॉकवे के दोनों तरफ ये साइड गार्ड्स लगे होना चाहिए, जो चलते समय हमको दुर्घटना से या नीचे गिरने से बचाते हैं।
नेक्स्ट है सेफ्टी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट जो कि लगे होते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं ये पुल गार्ड है। पुल गार्ड पूरे कन्वेयर के थ्रू लाइन में दोनों साइड रहता है और कभी कोई प्रॉब्लम होने से आप इसको खींचने से कन्वेयर बेल्ट बंद हो जाता है। जब तक आप इसको रीसेट नहीं करेंगे इस टाइप से ये कन्वेयर चालू नहीं होगा और रीसेट करने के बाद अगेन आप इसको कमांड देंगे तो ये चालू हो जाएगा। नेक्स्ट है बेल्ट वे। तो बेल्ट को अपने फिक्स वे से इधर उधर जाने पर बेल्ट को रोक देता है, जिससे बेल्ट क्षतिग्रस्त होने से बचता है। और ये है जेड एस एस। यदि बेल्ट की जो हेड पुली है और मोटर है वो चल रही है, आपको इंडिकेशन मिल रहा है, लेकिन कन्वेयर नहीं घूम रहा है, तो उस कंडीशन में जेड एस एस जो है इसकी टेल पुली में लगा होता है और तुरंत मोटर को बंद कर देता है और आपको INFORMATION अपने कंट्रोल में मिल जाती है कि कन्वेयर की मोटर तो चल रही है लेकिन बेल्ट नहीं घूम रहा है। इसके कारण मोटर इंटरलॉक रहती है और वो बंद हो जाती है। तो ये इलेक्ट्रिकली सेफ्टी है। इसमें जनरली यहाँ पर एक सेंसर लगा हुआ है और ये जो ब्लेड है ये कंटिन्यू घूमते रहते हैं। यदि इसकी स्पीड भी यदि स्लो हो जाएगी तो भी ये जो सेंसर है वो सेंस करके कन्वेयर को बंद कर देगा, या इसके बीच में कोई दूसरा चीज़ आ जाएगा, ऑब्स्ट्रक्शन आ जाएगा, तो भी ये कन्वेयर को बंद कर देगा। अब है कन्वेयर ऑपरेशनल सेफ्टी। कन्वेयर के पास काम करते समय क्या-क्या सेफ्टी रखना चाहिए ये उसके बारे में बताएंगे। बेल्ट वॉकवे पर चलते समय फ़ोन पर बात नहीं करना चाहिए, आपका कंसंट्रेशन बेल्ट पर ही होना चाहिए। और इसी प्रकार ये कोई लूज कपड़ा, तौलिया, गमछा आदि डालकर भी कन्वेयर के पास काम नहीं करना चाहिए। यूनिफॉर्म के बटन बराबर लगे होना चाहिए, कपड़े ढीले नहीं होने चाहिए, क्योंकि ये कभी भी रोटेटिंग पार्ट में फंस सकते हैं और दुर्घटना हो सकती है। इसी प्रकार इसका जो रिटर्निंग रोलर है बेल्ट का, इसके नीचे भी हमको नहीं खड़े होना चाहिए सीध में, क्योंकि ये कभी भी यदि फॉल होगा तो उससे भी दुर्घटना हो सकती है।
और बेल्ट के पुली एरिया में कार्य करते समय हमारा पूरा कंसंट्रेशन काम पर ही होना चाहिए, फ़ोन आदि पर हमारा ध्यान नहीं होना चाहिए, क्योंकि यदि ध्यान कहीं और होगा तो उससे भी दुर्घटना हो सकती है। और बेलचे से डायरेक्ट मटेरियल को कभी भी कन्वेयर पे नहीं डालना चाहिए, क्योंकि बेल्ट उसमें फंस सक बेल्ट में बेलचा फंस सकता है और वहाँ भी दुर्घटना होने के चांसेस रहते हैं। और बेल्ट वॉकवे पर भी हमको अनियंत्रित गति से नहीं चलना है, उससे भी आप गिर सकते हैं, दुर्घटना हो सकती है। हमेशा स्लो गति से चलें। और यदि कोई स्क्रैप या ऑब्स्ट्रक्शन है तो उसको सेम टाइम उठा के अलग कर देना चाहिए, ये भी दुर्घटना के कारण हो सकते हैं, इसलिए हमको सुरक्षा अपनाना है। और यदि वॉकवे का कोई हिस्सा टूटा हुआ है तो उसको भी ध्यान देना चलते समय और उसको तुरंत इंचार्ज को बताकर तुरंत रेक्टिफाई करना है, मेंटेन उसका मेंटेनेंस कराना है। और प्रत्येक बेल्ट की इमरजेंसी बटन या आपातकालीन बटन के बारे में हमको जानकारी होना चाहिए। यदि हम वहाँ काम कर रहे हैं तो प्रॉपर दबी होना चाहिए। ये काम करने से पहले वहाँ पर इंश्योर करना है। और रोलर के जो ऐसे पिन पॉइंट होते हैं, ऐसे हिस्से होते हैं जहाँ पर गलती से भी कोई चीज़ कभी हाथ या कोई चीज़ नहीं डालना चाहिए, क्योंकि इससे बहुत दुर्घटना हो सकती है और बहुत इंजरीज हो सकती हैं। ये रोलर है यहाँ पे। और बेल्ट के जो सेक्यू सेफ्टी इक्विपमेंट हैं, यदि कोई वो क्षतिग्रस्त हैं, जैसे यहाँ पर देख रहे हैं आप, पुल गार्ड का वायर टूटा हुआ है जो यहाँ तक होना चाहिए था, यहाँ नहीं है, तो इसकी सूचना तुरंत इंचार्ज को देना है और इसको तुरंत सही करवाना है, क्योंकि यही सुरक्षा उपकरण हमको सुरक्षा देते हैं, इसलिए ये हमेशा ओके होना चाहिए। और जो बेल्ट का साइड में जो वॉकवे है, यहाँ कभी भी मटेरियल नहीं होना चाहिए, यदि है उसको तुरंत साफ करो, क्योंकि ये इसमें फंस कर आप गिर सकते हैं। और वॉकवे में कोई अवरोध भी नहीं होना चाहिए। जैसे यहाँ देख रहे हैं ये बॉक्स लगा हुआ है, आप चलते समय इसमें भी आपका पैर फंस सकता है, तो इसको अपने इंचार्ज से बात करके इसको हटवाना चाहिए और कोई अवरोध नहीं होना चाहिए।
और वॉकवे में दूसरा बात है, ये स्टेप नहीं होना चाहिए। जैसे आप देख रहे हैं, ये हाइट है, फिर स्टेप बनाया, फिर डाउन में है। ये भी आपको चलते समय आपको कि बैलेंस को बिगाड़ सकता है और आप इसमें फंस के भी गिर सकते हैं। इसलिए इस स्टेप, ऐसा कोई स्टेप है तो उसको हटवा देना चाहिए वहाँ से और एक स्लोप बना के या इसको ऊपर करके इसको लेवल में लेके आना चाहिए। और बेल्ट के आसपास कभी भी ऐसा मटेरियल जो आपको स्लिप कर सकता है, यदि पड़ा है तो उसको तुरंत साफ करना है, क्योंकि आप देख रहे हैं राउंड शेप में है और आपका पैर इसमें स्लिप हो सकता है और आप बेल्ट के पास गिर सकते हैं, आपका हाथ वगैरह भी उसमें फंस सकता है। तो ऐसी कंडीशन में थोड़ा सफाई करवाना है उसको। और बेल्ट के पास जब भी कोई काम करना है या रनिंग कंडीशन में तो हमको एक अग्निशमन फायर जो सिलेंडर होता है ये पास में रखना चाहिए हमेशा, जो हमको फायर से प्रोटेक्शन देगा। और कन्वेयर के आसपास कभी भी ज्वलनशील पदार्थ नहीं रखना चाहिए, क्योंकि आग को ये ज्वलनशील पदार्थ बढ़ा सकते हैं। ये थ्रू वे सुरक्षा के लिए है, बेल्ट के नीचे से निकलने के लिए ऐसा बनाते हैं। ये सेफ्टी टिप्स हैं। कभी भी कन्वेयर के ऊपर से चल के उसको क्रॉस नहीं करना चाहिए। कई लोग सोचते हैं बेल्ट तो बंद है, हम इसके ऊपर से क्रॉस कर सकते हैं, बहुत ही डेंजरस है। हेड पुली के पास कभी भी स्पीड गति से या अनियंत्रित गति से नहीं चलना चाहिए, ताकि आप अनबैलेंस हो जाएं, आपका हाथ भी उसके अंदर जा सकता है। उसी के लिए हम गार्ड प्रोवाइड करते हैं। गार्ड जो होते हैं, head pulley tail pulley guard जो होते हैं, हमको ऐसी दुर्घटनाओं से बचाते हैं। और बेल्ट के ऊपर काम करते समय उसका पावर हमेशा ऑफ होना चाहिए, ताकि कोई ऑन ना कर सके उसको। तो ये सेफ्टी टिप्स हैं।
बेल्ट पर कार्य करने से पूर्व वर्क परमिट लेना चाहिए हमको, ताकि इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल दोनों डिपार्ट से वर्क परमिट लेने से सबको जानकारी रहती है और उसका पावर ऑफ रहता है, सबको मालूम रहता है कि उस पर वर्क चल रहा है। वर्क समाप्त होने के बाद बेल्ट चालू करने से पूर्व हमको सायरन बजाना चाहिए ताकि आदमी जो है वहाँ काम करें, अलर्ट हो जाएं और जानकारी मिल जाएगी कि बेल्ट कन्वेयर चालू होने वाला है। बेल्ट को क्रॉस करने के लिए उसके ऊपर से कभी भी ना जाएं, ये बहुत ही ख़तरनाक है, जैसे मैंने बताया अभी। बेल्ट पर या उसके आसपास कार्य करने से पूर्व उसके सुरक्षा उपकरणों की ठीक से जांच करें कि वो सही सही कंडीशन में है कि नहीं। मैंने अभी जो गार्ड्स बताए और इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट बताए उनको चेक करना है वो सही कंडीशन में है कि नहीं। बेल्ट पर कार्य करने से पूर्व सुनिश्चित करें कि उसका पावर ऑफ है कि नहीं या नहीं है, इसका इमरजेंसी बटन दबा हुआ है नहीं। जो इमरजेंसी जैसे मैंने बताया कि इमरजेंसी की जानकारी होना चाहिए वो दबा है कि नहीं, और कंसर्न डिपार्टमेंट से ये क्लियर होना चाहिए इलेक्ट्रिकल से कि इसका पावर ऑफ हो चुका है। तो ये कंफर्म करने के बाद ही हमको कन्वेयर के ऊपर काम करना है। ओके, धन्यवाद। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें।